हेलो स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है Inflorescence या पुष्पक्रम। स्टूडेंट्स, टैक्सोनॉमी में जो एंजियोस्पर्म प्लांट्स का क्लासिफिकेशन किया जाता है उसमें वर्गीकरण का मुख्य आधार उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स यानी कि फ्लावर्स ही होते हैं। और फ्लावर्स में सबसे पहली चीज़ जो नोट की जाती है वो है उनका अरेंजमेंट या उनका पुष्पक्रम। तो जानते हैं सबसे पहले what is an inflorescence. An inflorescence is a group और cluster of flowers arranged on a stem. पुष्पक्रम किसी भी पौधे में स्टेम पर जो पुष्प लगे हुए हैं उसका अरेंजमेंट क्या है या किस क्रम में पुष्प लगे हुए हैं उसे ही Inflorescence या पुष्पक्रम कहते हैं। That is composed of a main branch और a complicated arrangement of branches. या तो किसी भी पौधे में मेन स्टेम पर फ्लावर्स लगे हुए होंगे या फिर बहुत सारी ब्रांचेज होंगी उन पर फ्लावर्स लगे हुए होंगे। तो ये फ्लावर्स का अरेंजमेंट ऑन द स्टेम पुष्पक्रम या Inflorescence कहलाता है। Morphologically it is the part of the shoot of seed plants where flowers are formed and which is accordingly modified. Morphologically यानी आकारिकी रूप से अगर हम देखें तो किसी भी सीड प्लांट में जो स्टेम या शूट है उस पर जो फ्लावर्स बनते हैं उनका अरेंजमेंट क्या है या मॉडिफिकेशन क्या है उसी को Inflorescence या पुष्पक्रम कहा जाएगा। और वैसे भी जो फ्लावर है वो स्टेम का मॉडिफाइड फॉर्म ही है, मॉडिफाइड स्टेम या रूपांतरित तने को ही फ्लावर कहा जाता है। अब ये जो फ्लावर या पुष्पक्रम की हमने बात की, पुष्पक्रम मीन्स पूरा फूलों का गुच्छा, उसका अरेंजमेंट क्या है। तो ये जो फूल या फूलों का गुच्छा है स्टेम पर किस जगह लगा हुआ है उसके आधार पर ये पुष्पक्रम दो प्रकार के हो सकते हैं, जैसा कि हम इस डायग्राम में देख सकते हैं। पहला है टर्मिनल। यहाँ पर ये जो स्टेम आप देख रहे हैं इसके टॉप पर अगर फूलों का गुच्छा या फ्लावर लगा हुआ है तो उसे हम टर्मिनल Inflorescence कहेंगे। और अगर पत्ती के बेस पर यानी कि यहाँ देखिए लीफ के एक्सिस पर अगर फ्लावर्स का अरेंजमेंट है या फ्लावर्स लगे हुए हैं तो इस तरीके के पुष्पक्रम को हम एक्सिलरी Inflorescence या एक्सिलरी अक्षीय पुष्पक्रम कहते हैं। तो फ्लावर्स स्टेम पर दो जगह लगे हो सकते हैं, टॉप पर तो उसे हम कहेंगे टर्मिनल फ्लावर या टर्मिनल Inflorescence, और अगर वो पत्ती के अक्ष पर लगे हुए हैं, लीफ नोड पर प्रेजेंट है, तो उसे हम एक्सिलरी Inflorescence कहते हैं।
इसी तरीके से हमने बहुत बार देखा है कि फ्लावर्स, अ, सिंगल भी होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि फ्लावर्स ग्रुप में हो, क्लस्टर्स में ही हो, किसी क्रम में अरेंज हो। हो सकता है पौधों में फ्लावर सिंगल भी हो और बहुत सारे प्लांट्स में हम ऐसा देखते भी हैं। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हम देख रहे हैं, गुड़हल का फूल यहाँ दिखाई दे रहा है जो कि एक सोलिटरी यानी कि एकल पुष्प है। अब ये जो सोलिटरी फ्लावर है इसकी पोजीशन भी दो जगह हो सकती है। पहला स्टेम के टिप पर, यहाँ पर अगर, अ, फ्लावर लगा हुआ है और एकल है, सिंगल है, तो उसे हम सोलिटरी टर्मिनल फ्लावर कहेंगे। और इसी तरीके से अगर लीफ के एक्सिस से निकल रहा है सिंगल फ्लावर तो उसको हम सोलिटरी एक्सिलरी फ्लावर कहेंगे। तो जो एकल पुष्प हैं उसके भी दो टाइप होंगे, एक टर्मिनल सोलिटरी और एक axillary solitary. The stem holding the whole inflorescence is called a peduncle. अब हम बात करते हैं कि जो हमारा पूरा फूलों का गुच्छा है या पुष्पक्रम है वो किसी स्टेम पर ही लगा हुआ है। तो जो पूरे पुष्पक्रम को होल्ड किए हुए स्टेम, यानी कि जिस भी स्टेम पर, जिस ब्रांच पर, अ, पुष्पगुच्छ लगा हुआ है, उस स्टेम को हम कहते हैं peduncle. And the stalk of each single flower is called a pedicel. और जो फूलों के गुच्छे में एक इंडिविजुअल फ्लावर है, एक पुष्प है, उसकी जो डंडी है उसे कहा जाता है पेडिसिल। तो what is the difference between peduncle and pedicel? पूरे फूलों के गुच्छे की जो डंडी है उसे तो हम कहेंगे पेडंकल, और इसी तरीके से जो इंडिविजुअल फ्लावर है, एक फूल है, उसकी जो डंडी है उसे हम कहेंगे pedicel. A flower that is not a part of an inflorescence is called a solitary flower and its stalk is also referred to as a peduncle. अभी हमने बात की कि जो सिंगल फूल है उसकी डंडी को हम पेडिसिल कहते हैं, लेकिन सोलिटरी फ्लावर जैसा कि एकल पुष्प में देखा गया, अगर वहाँ पर अगर फ्लावर की जो डंडी है उसे हम पेडंकल कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर वही अपने आप में एक पुष्पक्रम है, क्योंकि वो एक सिंगल फ्लावर है, तो उसकी डंडी को सोलिटरी फ्लावर के केस में पेडंकल कहा जाएगा। Any flower in an inflorescence may be referred to as a floret. और किसी भी फूलों के गुच्छे में कई बार फूलों को हम फूल नहीं कह के फ्लोरेट कहते हैं, especially when the individual flowers are particularly small and borne in a tight cluster. अगर, अ, कोई फूलों का गुच्छा है जिसके अंदर इंडिविजुअल फ्लावर आकार में बहुत ही छोटा है और उनका नंबर बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे केस में उनको फ्लावर नहीं कह के फ्लोरेट्स कहा जाता है।
The fruiting stage of an inflorescence is known as infructescence. अगर फ्लावर्स हैं तो उसको क्या कहा जाएगा? Inflorescence. और फ्रूटिंग स्टेज में है यानी कि जो फूलों का गुच्छा है वो आफ्टर फर्टिलाइजेशन फ्रूट्स में कन्वर्ट होगा, और जो फ्रूट्स का गुच्छा है उसे कहा जाएगा इन्फ्रक्टिसेंस, यानी कि Inflorescence जहाँ पर फ्लावर्स हैं और इन्फ्रक्टिसेंस जहाँ पर फल हैं। तो इसी तरीके से फ्लावर्स का जो अरेंजमेंट होगा वही उनके फ्रूट्स का अरेंजमेंट होगा। Inflorescence are described by many different characteristics including how the flowers are arranged on the peduncle. अब जो पुष्पक्रम है उसके बहुत सारे प्रकार हो सकते हैं, उसको किस प्रकार से डिस्क्राइब करेंगे कि किस प्रकार का पुष्पक्रम है, उसमें बहुत सी बातें, बातें देखी जाती है। पहला है कि पेडंकल पर किस तरीके से फ्लावर्स अरेंज हैं। The blooming order of the flowers means flowers का, अ, जो खिलने का क्रम है वो क्या है। ओल्डर फ्लावर्स नीचे की तरफ हैं या यंगर, अ, फ्लावर नीचे की तरफ हैं, ऊपर स्टेम के टिप पर फ्लावर हैं या साइड में हैं। तो इस तरीके से जो फ्लावर्स का ब्लूमिंग ऑर्डर है उसके आधार पर भी पुष्पक्रम को डिस-, डिस्क्राइब करते हैं। And how different clusters of flowers are grouped within it, और किस तरीके से फ्लावर्स एक ग्रुप में या उनका जो क्लस्टर है वो किस तरीके से ग्रुप्ड है, ये सारी बातें Inflorescence को डिस्क्राइब करने में काम में आती हैं। Inflorescence may be simple और मे बी कॉम्प्लेक्स। हो सकता है एक पुष्पक्रम सिंपल हो कि नीचे जैसे, अ, बड़ी फ्लावर हैं उसके धीरे-धीरे, अ, नए-नए फ्लावर्स आते चले जा रहे हैं, वो एक सिंपल Inflorescence कहलाएगा। और कई बार ऐसे ही सिंपल Inflorescence का बहुत सारा ग्रुप होता है जिसे हम कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स Inflorescence कहते हैं। अभी हमने बात की कि पुष्पक्रम जिस डंडी पर लगा होता है उसे पेडंकल कहते हैं, इंडिविजुअल फ्लावर को हम पेडिसिल कहते हैं। अब हम आ जाते हैं कि फ्लावर्स का जो अरेंजमेंट है वहाँ उसके आधार पर Inflorescence का डिसाइड होता है। एक और चीज़ जो इसके अतिरिक्त पुष्पक्रम में मौजूद होती है वो है bract. What is a bract? Any leaf associated with an inflorescence is called a bract. ऐसा कोई भी लीफी स्ट्रक्चर, जैसा कि इस डायग्राम में आप देख पा रहे हैं, ये देखिए, अ, ये जो फ्लावर है इसके एक्सिस पर जहाँ ये स्टेम से अटैच हो रहा है पेडिसिल, वहाँ पर एक लीफी स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं। इस लीफी स्ट्रक्चर को ब्रैक्ट कहते हैं। Ebracteate inflorescence, no bract in the inflorescence. इसके आधार पर जो हमारे पुष्पक्रम होते हैं वो दो प्रकार के हो सकते हैं, ब्रैक्ट की प्रेजेंस और एब्सेंस के आधार पर। तो ऐसा पुष्पक्रम जिसके अंदर ब्रैक्ट्स नहीं होते हैं, अनुपस्थित होते हैं, उसको हम ई ब्रैक्टेट Inflorescence कहते हैं। दूसरा होता है ब्रैक्टेट Inflorescence। तो ऐसा Inflorescence या प्र-, अ, पुष्पक्रम जिसके अंदर ब्रैक्ट्स प्रेजेंट होते हैं उसको ब्रैक्टिएट Inflorescence कहते हैं। और ये जो हम देख रहे हैं ब्रैक्ट ग्रीन लीफी हैं और कई बार ये हाईली रिड्यूस्ड भी होते हैं या स्पेशलाइज्ड भी हो सकते हैं, स्मॉल स्केल्स में भी कन्वर्टेड हो सकते हैं। तो कई तरह के ब्रैक्ट्स हमें पुष्पक्रम में देखने को मिलते हैं। If many bracts are present and they are strictly connected to the stem, the bract might collectively be called an involucre. अगर ब्रैक्ट्स का नंबर बहुत ज़्यादा है और स्टेम पर बहुत टाइटली कनेक्ट है वो, तो उस, इस प्रकार के ब्रैक्ट्स के चक्र को हम इन्वॉल्यूकर कहते हैं। जैसा कि इस डायग्राम में आप देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर बहुत सारे ग्रीन लीफी स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं, ब्रैक्ट हैं और इस ब्रैक्ट के चक्र को इन्वॉल्यूकर कहा जाता है। अब हम बात करते हैं कि फूलों का जो ब्लूमिंग ऑर्डर है उसके आधार पर दो तरीके का ऑर्डर हो सकते हैं या दो तरीके के मैनर में फूल खिल सकते हैं। पहला है acropetal manner, a term which is the modified form of racemose inflorescence. ये असीमाक्षी पुष्पक्रम का एक प्रकार है, उसका ब्लूमिंग ऑर्डर है जिसे हम एक्रोपीटल ऑर्डर कहते हैं। It is the arrangement of plant flowers on the plant's pedicel in the manner in which the new flowers and new buds are at the apex. यहाँ पर जो भी नए फ्लावर्स होंगे वो टॉप पर होंगे किसी भी Inflorescence या पुष्पक्रम के। Whereas the relatively older flowers are placed at the base. और यहाँ पर जो ओल्डर फ्लावर्स होंगे, पुराने फ्लावर होंगे, यानी कि जो सबसे पहले बनेंगे पुष्पक्रम के अंदर, वो नीचे की तरफ होंगे और धीरे-धीरे जो नए फ्लावर्स आते चले जाएँगे वो ऊपर की तरफ मिलेंगे। तो यहाँ पर नीचे की तरफ बेस पर ओल्ड फ्लावर्स या मैच्योर फ्लावर्स हैं और ऊपर की तरफ टिप पर, एपेक्स पर न्यू फ्लावर्स प्रेजेंट होते हैं। इस तरीके के अरेंजमेंट को हम एक्रोपीटल ऑर्डर या एक्रोपीटल अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स कहते हैं। Vice versa the term basipetal order, और इसका बिल्कुल उलट बेसिपीटल ऑर्डर जिसे हम साइमोस Inflorescence भी कहते हैं। Here new flowers are placed at the bottom and the relatively older flowers are placed at the top. तो यहाँ पर उल्टा है, जो ओल्ड फ्लावर्स हैं वो हमेशा स्टेम के टॉप पर दिखाई देंगे और नया फ्लावर्स, जो न्यू फ्लावर्स आएँगे, हमेशा इस फ्लावर के नीचे की ओर ही लगेंगे। तो बॉटम में यहाँ पर न्यू फ्लावर्स प्रेजेंट होंगे, उसे हम कहते हैं बेसिपीटल ऑर्डर।
ये देखिए, जैसा कि इस डायग्राम में हम देख सकते हैं, बिल्कुल क्लियर है। रेसिमोस Inflorescence यानी कि एक्रोपीटल मैनर में यहाँ पर प्लांट्स अरेंज, फ्लावर्स का अरेंजमेंट है। ओल्ड फ्लावर्स नीचे की ओर हैं। जैसे जैसे हम Inflorescence या पुष्पक्रम में ऊपर की ओर बढ़ते हैं तो कंपैरेटिवली न्यू फ्लावर्स हमें दिखाई देते हैं और टॉप पर कोई भी फ्लावर नहीं है। इस तरीके का जो अरेंजमेंट होता है वो, अ, असीमाक्षी पुष्पक्रम या रेसिमोस Inflorescence में देखने को मिलता है। और इसी तरीके से जो साइमोस Inflorescence है वो बिल्कुल इसका उल्टा है। यहाँ पर ओल्डेस्ट फ्लावर सबसे ऊपर टॉप पर दिखाई देगा और जो भी नए फ्लावर्स आते हैं वो हमेशा उसके नीचे की ओर आते हैं। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इससे, अ, नया फ्लावर और उसके भी नया फ्लावर उसके नीचे की ओर होगा। तो इस तरीके का जो अरेंजमेंट है उसे हम बेसीपीटल ऑर्डर कहते हैं और ये साइमोस Inflorescence या ससीमाक्षी पुष्पक्रम में देखने को मिलता है। अभी हमने बात की कि जो फूलों का अरेंजमेंट है उसको हम पुष्पक्रम कहते हैं। बहुत सारे प्लांट्स हैं, बहुत सारी स्पीशीज़ हैं, सब में अलग-अलग प्रकार का जो फूलों का अरेंजमेंट है। तो कुछ मेजर टाइप्स हैं पुष्पक्रम के। इनमें से the six major types of inflorescence are, number one, the racemose inflorescence. Racemose means असीमाक्षी पुष्पक्रम। यहाँ पर जो फ्लावर्स का अरेंजमेंट है उसमें ओल्डेस्ट फ्लावर सबसे नीचे होते हैं और न्यू फ्लावर इसके ऊपर आते चले जाते हैं और, अ, ग्रोथ की कोई लिमिट नहीं होती है। इसको असीमाक्षी पुष्पक्रम कहा जाता है। दूसरा पुष्पक्रम है साइमोस Inflorescence यानी कि ससीमाक्षी Inflorescence. इसके अंदर सबसे ऊपर जो स्टेम का टिप है उसके सबसे ऊपर, अ, जो पेडंकल है उसके टॉप पर फ्लावर आ जाता है, उसकी ग्रोथ वहीं रुक जाती है और जो भी नया फ्लावर होगा वो उसके नीचे से ही उगेगा। इसको हम ससीमाक्षी पुष्पक्रम या साइमोस Inflorescence कहते हैं। इसी तरीके से रेसिमोस या साइमोस के कुछ, अ, कंपाउंड Inflorescence मिलते हैं और कुछ स्पेशल Inflorescence हैं। इनके अलावा कुछ बहुत ही स्पेशल Inflorescence हमें देखने को मिलते हैं जो उन, उस फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक भी होते हैं। उसके कुछ एग्जाम्पल हैं Cyathium, Verticillaster and Hypanthodium. Plant organs can grow according to two different schemes. अभी हमने बात की फ्लावर्स के बारे में, जहां पर दो स्कीम्स हो सकती हैं, दो मेथड्स हो सकते हैं। पहला है मोनोपोडियल और रेसिमोस, यानी कि जहां पर कोई लिमिट नहीं है फ्लावर्स के ग्रोथ की और असीमाक्षी पुष्पक्रम है। दूसरा होता है सिम्पोडियल यानी कि साइमोस Inflorescence, जहां पर, अ, पेडिसिल या पेडंकल के टॉप पर फ्लावर आ जाता है, अ, किसी भी स्टेम के टॉप पर फ्लावर आ जाता है, जो बाकी के पुष्प हैं वो उसके नीचे ही आते हैं। तो इसको हम कहते हैं, अ, ससीमाक्षी पुष्पक्रम या साइमोस Inflorescence.
In inflorescences, these two different growth patterns are called indeterminate and determinate. तो जो रेसिमोस है, यानी कि जहाँ पर असीमाक्षी पुष्पक्रम है उसको डिटरमाइन नहीं कर सकते, तो उसको हम नाम देते हैं इनडिटर्मिनेट पुष्पक्रम। और इसी तरीके से साइमोस, जहाँ पर ग्रोथ लिमिटेड है उसको डिटर्मिनेट Inflorescence भी कहा जाता है। ये देखिए, इसमें आप, अ, देख सकते हैं रेसिमोस Inflorescence, यहाँ पर स्टेम की ग्रोथ कंटिन्यू है और ओल्डेस्ट फ्लावर नीचे की ओर लगे हैं और ये कंटिन्यूस कहाँ तक जाएगा डिसाइड नहीं है, तो ये इनडिटर्मिनेट Inflorescence कहलाता है। लेकिन साइमोस Inflorescence में जैसा कि हम देख सकते हैं, यहाँ पर जो पेडंकल है उसके टॉप पर ही फ्लावर लग गया है, सबसे ओल्डेस्ट फ्लावर, इसकी ग्रोथ अब इसकी लिमिट हो गई है, ये डिटर्मिनेट ग्रोथ वाला है तो इसको हम डिटर्मिनेट Inflorescence कहते हैं। और यहाँ पर जो न्यू फ्लावर्स है वो नीचे की तरफ हैं और ओल्ड फ्लावर ऊपर की हैं, ऊपर की ओर हैं। इनडिटर्मिनेट Inflorescence या racemose, the terminal bud keeps growing and forming lateral flowers. A terminal flower is never formed. Indeterminate यानी कि रेसिमोस Inflorescence में टॉप पर फ्लावर या टर्मिनल फ्लावर कभी भी नहीं बनता है और यहाँ पर जो टर्मिनल बड्स हैं वो बढ़ती रहती हैं, बढ़ती रहती हैं और लेटरल फ्लावर्स आते रहते हैं, इसीलिए इसे इनडिटर्मिनेट Inflorescence भी कहा जाता है। और इसका बिल्कुल उलट डिटर्मिनेट Inflorescence यानी कि cymose, the terminal bud forms a terminal flower. सबसे पहले ही इस प्रकार के Inflorescence में टर्मिनल फ्लावर बनता है, जबकि इनडिटर्मिनेट में टर्मिनल फ्लावर कभी नहीं बनता। और ये जो टर्मिनल फ्लावर है, टर्मिनल फ्लावर है, टॉप का जो फ्लावर है वो बाद में, अ, it dies out और दूसरे जो फ्लावर्स हैं वो लेटरल बड से इसके नीचे की ओर ग्रो कर जाते हैं। Indeterminate and determinate inflorescences are sometimes referred to as an open and closed inflorescence. तो ये जो इसका टाइप है इसको हम ओपन Inflorescence या क्लोज्ड Inflorescence भी कह सकते हैं। रेसिमोस एक तरीके का ओपन Inflorescence है क्योंकि यहाँ पर ग्रोथ की कोई लिमिट नहीं है, और जो हमारा साइमोस Inflorescence है वो क्लोज्ड Inflorescence भी कहलाता है। ये देखिए इस डायग्राम में हम देख सकते हैं डिटर्मिनेट, जहाँ पर, अ, जो टॉप पर जो फ्लावर आ रहा है वो उसने स्टेम की ग्रोथ को रोक दिया, वहीं पर टर्मिनल फ्लावर आ गया है। अब जो बाकी Inflorescence है उसके नीचे की ओर ही फ्लावर्स आ रहे हैं। और जबकि इनडिटर्मिनेट के अंदर ये जो हमारा, अ, पेडंकल है या स्टेम है उसकी ग्रोथ कंटिन्यूस है और ये कंपाउंड इनडिटर्मिनेट फ्लावर्स भी पाए जाते हैं।
Indeterminate inflorescence type, indeterminate यानी कि रेसिमोस या असीमाक्षी पुष्पक्रम। यहाँ पर सिंगल रेसिमोस हम देख रहे हैं, ओल्डेस्ट फ्लावर नीचे की ओर है, स्टेम पेडंकल की ग्रोथ कंटिन्यूअस है, न्यू फ्लावर ऊपर की ओर बनते चले जा रहे हैं जिसकी कोई लिमिट नहीं है। अब इसके कुछ मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं या कुछ टाइप्स हो सकते हैं। पहला है पेडिसिल लॉस। यहाँ पर अगर इन फ्लावर्स की जो डंडी या पेडिसिल हम देख रहे हैं इसको हटा दिया जाए तो फ्लावर्स ससाइल हो जाएंगे, जैसा कि हम यहाँ देख पा रहे हैं। तो जब रेसिमोस Inflorescence में पेडिसिल का लॉस हो गया, पेडिसिल हट गई, तो फ्लावर्स हमारे ससाइल हो गए। ऐसे फ्लावर्स जिनके अंदर पेडिसिल नहीं होती उन्हें ससाइल फ्लावर कहा जाता है। तो जो फ्लावर ससाइल हो गए और रेसिमोस Inflorescence है तो इस प्रकार के Inflorescence को स्पाइक कहा जाता है। तो ये रेसिमोस का एक प्रकार हो गया। इसी तरीके से अगर इसके अंदर इंटरनोड लॉस हो जाए, इंटरनोड मीन्स ये जो स्पेस है यहाँ पर एक ही जगह से फ्लावर्स पहले ओल्ड आया, फिर न्यू, फिर न्यू, फिर न्यू, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं जो इंटरनोड प्रेजेंट है वो एब्सेंट है। This is internode. ये वाला इंटरनोड अगर हम, अ, लॉस हो जाए तो इस तरीके से अम्बल Inflorescence बन जाएगा। अगर पेडिसिल लॉस हुआ तो स्पाइक Inflorescence, अगर यहाँ पर हम देख सकते हैं इंटरनोड लॉस है तो वहाँ पर अम्बल Inflorescence बनेगा। और इसी तरीके से जो हमारा स्टेम है अगर वो कंप्रेस्ड है, हेड के रूप में है, तो इसको हम हेड Inflorescence कहते हैं। और इसी तरीके से अगर रेसीम यहाँ पर कंपाउंड हो, बहुत सारे रेसीम एक साथ संयुक्त रूप से जुड़े हुए हों, जैसे कि ये एक इंडिविजुअल रेसीम है, ये एक इंडिविजुअल रेसीम है, ये एक इंडिविजुअल रेसीम है, तो इन सबको एक साथ अगर ये मौजूद हों तो पेनिकल कहा जाता है। तो कंपाउंड रेसीम को हम पेनिकल Inflorescence भी कहते हैं। तो इस तरीके से जो रेसिमोस Inflorescence है इसके भी बहुत सारे टाइप्स एंजियोस्पर्म्स में देखने को मिलते हैं। इसी तरीके से जो डिटर्मिनेट Inflorescence है यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि टॉप पर फ्लावर आ गया, उसको हम साइमोस Inflorescence या ससीमाक्षी Inflorescence कहेंगे, जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं, राइट। अब इसके भी बहुत सारे प्रकार हो सकते हैं, जैसा कि स्कॉर्पियोइड साइम में हम देख रहे हैं, टॉप पर फ्लावर आने के बाद यहाँ पर जो नया फ्लावर आता है वो उसके राइट साइड में आ रहा है, दूसरा जो फ्लावर आ रहा है फिर वो लेफ्ट साइड में आ रहा है, थर्ड जो है वो उसके राइट साइड में। तो एक बार लेफ्ट और एक बार राइट, इस तरीके से जब फ्लावर्स का साइमोस अरेंजमेंट होता है तो उसको हम स्कॉर्पियोइड साइम कहते हैं। इसी तरीके से हेलिकॉइड साइम, यहाँ पर भी टॉप पर फ्लावर आ गया और उसकी ग्रोथ वहीं रुक गई। अब इसके नीचे अगर राइट साइड में फ्लावर आया है तो दूसरा फ्लावर भी राइट साइड से ही निकलेगा, फिर उसके राइट साइड से निकलेगा, फिर उसके राइट साइड से। अगर इस तरीके का Inflorescence है तो उसे हम हेलिकॉइड साइम कहते हैं। और सिंसिनस साइम इसके अंदर वन साइडेड ही है, हेलिकॉइड साइम ही है, लेकिन यहाँ पर जो पेडिसिल है उसका आकार बहुत ही छोटा है तो एक गुच्छे के रूप में दिखाई देता है। इसी तरीके से अगर जो साइमोस है वो कंपाउंड हो, देखिए एक साइम, दो, तीन, इसी तरीके से अगर जो कंपाउंड Inflorescence हैं वो ग्रुप में हो तो उसको हम कंपाउंड साइमोस कहते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे साइमोस या डिटर्मिनेट Inflorescence के टाइप भी हमारे एंजियोस्पर्म्स में देखने को मिलते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हमने बात की what is an inflorescence, taxonomy में Inflorescence का क्या महत्व है और मुख्य रूप से Inflorescence या पुष्पक्रम कितने प्रकार के होते हैं। So this is all about today's lecture. Thank you.